आज हमें काफी मरीज देखने मिल रहे हैं जो कि चिकन गुनिया के इंफेक्शन से तो ठीक हो गए लेकिन उनके जोडों में दर्ग आज भी है पेशन कहते हैं कि डॉक्टर मेडिसिंस लेते हैं तब तक तो ठीक लगता है लेकिन उसके बाद ये दर्ग फिर से हो उठता है तो चलिए आज इसी बात पर चर्चा करते हैं नमस्कार मैं डॉक्टर कलपेश चोहान हुमेपैटी कंसल्टर आज हम बात करते हैं चिकन गुनिया अर्थ्राइटिस के बारे में जो कि चिकन गुनिया के इंफेक्शन खतम होने के बाद होता है ये जल्डरली ओल्ड एज में देखा जाता है लेकिन आज के समय पर प्रोटीस की एज में महिलाओं और पुर्षों में समहान देखा जाता है तो चलिए आज देखते हैं कि चिकन गुनिया कैसे फैलता है और क्या इसके प्रिवेंशन हो सकते हैं अब बात पार चिकनगुणिया की तो यह एडिस इजिप्टम्स के बझान की ब्ईक के वज़े से फेलता है। अगर के आसपास चिकनगुणिया के पीशन्ट है तो यह मॉस्कीटों उन्हें ब्ईक करने के बाद अगर हीली को बाइट करता है तो इसी प्रकार से आपका इंफेक्शन फैल सकता है और आपको भी इंफेक्शन होने की संभावना है बढ़ सकती है अगर बात करें प्रिवेंशन की तो प्रिवेंशन की तो पर हमें यह ध्यान रखना है कि हमारे आसपास कोई प्रिवेंशन के बाद भी अगर आपको फीवर उसी के साथ अगर जॉइंट पे नजर आता है तो तुरंत ही जाकर चिकनगुनिया आटी-पीस्यार की टेस्ट कीजिए यह टेस्ट आपको डे 1 से लेकर तो डे 7 तक जानी कि इंफेक्शन के पहले दिन से लेकर 7 दिन तक यह टेस्ट आपको मदद कर सकती है कि आपको चिकन गुनिया है या नहीं इसके अलावा आप दूसरे टेस्ट भी कर सकते हैं जैसे आंटीबॉडी टेस्ट होती है जो कि आईजी जी आईजीम टेस्ट करते हैं वो इंफेक्शन के 7 दिन से लेकर 30 दिन तक हमें काम आ सकती है अगर सिम्टम्स की बात करें तो फीवर, जॉइन पेन, जॉइन में स्वेलिंग आना, बॉडी कर रैशेश आना, मसल्स में पेन होना ये सारे सिम्टम हमें नजर आते हैं फीवर लगबग 7-8 दिनों तक होता है जो कि 90% पेशेंट में देखा जाता है मसल्स पेन जो है, वो साथ से लेकर 15 दिन तक रह सकता है वो भी 90% पेशेंट में हमें पाया जाता है अब बात करें रैशेश की, तो ये सारे पेशेंट में तो नहीं नजर आता है लेकिन 42-50% पेशेंट में ये नजर आता है जो कि 7-8 दिन तक रह सकता है अब बात करते हैं, मेन कंप्लियन की जो कि जॉयन पे जिसे पॉलीर्थराल्जिया या फिर अल्थराल्जिया भी कहा जाता है जो कि आज हमारा मेन फोकस करने वाला टॉपिक है अब patient काफी बार क्लिनिक में आते हैं और कहते हैं कि doctor infection तो खतम हो गया, fever तो खतम हो गया, rashes तो खतम हो गया लेकिन joint pain आज भी है जो कि कुछ week से लेकर कुछ महीनों तब भी रह सकता है अगर आपके आसपास किसी patient पे अगर आपको ये symptom नजर आते हैं तो ये चिकन युनिया की और संकेत करता है अब ये सारे symptoms तो चले जाते हैं लेकिन काफी मरीजों में हमें joint pain देखने मिलता है अब ये joint pain कुछ महीनों से लेकर lifelong भी रह सकता है अब इसके बाद arthritis, polyarthritis या फिर rheumated arthritis भी होने की संभाग नहीं इसकी वज़त से बढ़ जाती है ये ज़्यादा तर fortis के उपर की जो age group है महिलाओं और पुर्षों में ज़्यादा तक ये देखा जाता है अब सबसे main बात की अगर बात करें तो आता है management part योगी treatment part अगर हम pain कम कर ले वाली अगर दबा लेते हैं तो कुछ दिनों तक तो हमें ठीक लग सकता है लेकिन अगर आपका ये pain महीनों से जादा है तो आपको एक अच्छी treatment लेना ज़रूरी है जिसमें आपको हमेपैती काफी अच्छे से help कर सकती है बीना किसी steroid के या फिर बीना किसी side effect वाली medicines के आपको अच्छे से ठीक कर सकती है हमेपैती में काफी अच्छी दवाईया है जैसे कि युपैटोरियम, रश्टॉक, सिमिसी फ्यूगा, आर्निका और ऐसे काफी दवाईया है जो कि चिकनमुनिया अर्थराइटिस में काम आ सकती है self-medication मत कीजिए किसी अच्छे होमेपैती कंसर्टन से ही आप अपने medicines लीजिए